नमस्कार, लखनो वेदर रिपोर्ट में आप सभी लखनो उतर प्रदेश के दर्सकों का स्वागत है। यदि आप सिर्फ मौसम की जानकारी में रुची रखते हैं तो हमारे लखनो वेदर रिपोर्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन को ओन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंट मिल सके और हां कमिंट बक्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके जिले से किस्टमों के आधार पर ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में भी कई जिलों में काफी ब्यापक वर्षा देखने को मिलेगी एक चक्रवाती हवाओं का चेत्र बुंदेल खंड के उपर बना हुआ है पस्चम उत्तपरदेश के जादे तर जिलों में मौसम मुख्यता साफ और सुस्क रहने की उम्मीद है हालांकि कुछ इलाकों में रुक रुक कर बारिस की गत्विदियां देखने को मिल सकती है लेकिन बारिस यहाँ पर हल्की होगी एक दो स्थानों पर मध्यम वर्षा भी हो सकती है इसी तरीके से नेपाल और उत्रा खंड से सटे उत्तपरदे हो सकता है और कई स्थानों पर हल्की से मध्यम मौन्सुनी बाउचारें यहाँ पर गिर सकती है हालांकि बारिस की संभावना बेहत कम रहेगी लेकिन बादलों की आवाजाही बनी रहेगी लक्नों मौसामिभाग के अंसार 6 सितंबर से पहले पूरे प्रदेश में बारिस की इंतिजार करना परेगा पश्चम उत्ता परदेश से लेकर पूर्वी उत्ता परदेश तक कि किसी भी जिले में बारिस के फिलाल कोई बहुत ज्यादे संभावना दिखाई नहीं दे रही है हालांकि तापमान में वढ़ोतरी की कोई खास गुंजाइस नहीं है हवाओं के चलने से उमस में भी राहत मिलती रहेगी तो ये था लखनोग उत्ता प्रदेश के मौसम का हाल वा जानकारी वीडियो को लाइक वा सेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय किसान